आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Redmi के फ़ोन में गैलरी पर लॉक कैसे लगा सकते हैं या फिर गैलरी पर पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। गैलरी पर लॉक सेट करने के लिए अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा ऐप्स, ऐप्स पर क्लिक करिए। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा ऐप लॉक, इस पर क्लिक करिए और उसके बाद नीचे आपको मिलेगा टर्न ऑन का ऑप्शन। टर्न ऑन पर क्लिक करके एक पासवर्ड सेट करिए जो कि आपको गैलरी पर लगाना होगा। चेंज पासवर्ड पर क्लिक करके आप पिन, पासवर्ड या फिर पैटर्न सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि पैटर्न ऑलरेडी सेलेक्ट है तो एक पैटर्न क्रिएट करिए। अगर आपको पिन लगाना है तो लगा सकते हैं, पासवर्ड लगाना है तो पासवर्ड यहाँ पर आप सेलेक्ट करके सेट कर सकते हैं। हमने एक पैटर्न लॉक क्रिएट किया है, उसके बाद कंफर्म करते हैं यानी कि फिर से एंटर करना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद एम आई अकाउंट ऐड करना है तो ऐड कर सकते हैं, हम not now करते हैं। अब यहाँ पर फिर से आपको लेफ्ट साइड में मिलेगा not now करने का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको गैलरी शो हो जाएगा। तो सब एप्लीकेशन को लॉक करना है तो यूज ऐप लॉक पर क्लिक करिए। ओनली गैलरी पर लॉक लगाना है तो बाकी सब एप्लीकेशन को अनसेलेक्ट कर दीजिए। हमारा गैलरी सेलेक्ट है, उसके बाद नीचे यूज ऐप लॉक पर क्लिक करेंगे, फिंगर ऐड करिए और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं गैलरी पर लॉक लग चुका है। आप यहाँ से भी जिस ऐप को लॉक करना चाहते होंगे इस ऑप्शन को ऑन कर दीजिए और आप चेक कर सकते हैं आपके फ़ोन की गैलरी पर अब लॉक यहाँ पर सेट हो जाएगा। तो इस टाइप से आप अपने Redmi के फ़ोन में गैलरी पर लॉक या फिर पासवर्ड लगा सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।